तो क्या आप Paytm एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हैं? अगर आप Paytm एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हैं तो अपने Paytm एप्लीकेशन का अपना upi id कैसे चेंज करेंगे, इस वीडियो को आप ध्यान से देखते रहिए, तभी आपको पता चलेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका upi id शो होता है और हो सकता है कि आपके Paytm में आपका मोबाइल नंबर शो हो रहा होगा, क्योंकि मैंने यहाँ पर चेंज करके रखा है, जैसा कि आप देख सकते हैं। नहीं तो आप यहाँ पर क्लिक करते होंगे अपने प्रोफाइल पर, यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर शो हो रहा है और यही आपका यहाँ पर upi id में शो हो रहा होगा। तो हमने यहाँ पर अपना upi id change कर लिया है, यानी कि मैंने अपने मोबाइल नंबर को चेंज कर दिया है। यहाँ पर मैंने अपने हिसाब से कोई भी एक upi id बनाया हुआ है। तो आखिरकार Paytm एप्लीकेशन का अपना जो upi id है उसे आप कैसे चेंज करेंगे, सबसे पहले आपको करना क्या होगा, जाना होगा बैलेंस एंड हिस्ट्री पर। जैसे आप इस पर जाएंगे आपके सामने इस तरीके से ये पेज ओपन हो जाएगा। ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा। अब नए अपडेट में ये ऑप्शन दे दिया गया है एडिट upi id का, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आपका upi id, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। तो मैंने यहाँ पर एक ये नया upi id बनाया हुआ है और ये वाला हमारे मोबाइल नंबर से बना हुआ था, जैसा कि आपको देखने को मिल रहा होगा। तो अगर आपको यहाँ पर इस तरीके से ना मिले तो यहाँ पर आपको ऐड का ऑप्शन दिख रहा होगा, ऐड का, तो आपको ऐड पर क्लिक करना है। ऐड पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप जिस upi id को बनाना चाहते हैं अपना सेलेक्ट करेंगे, नहीं तो आपको यहाँ पर डालने का ऑप्शन भी मिल जाएगा कि आखिरकार क्या upi id आप डालना चाहते हैं। तो मैंने एक बार इसे डाल दिया है। तो डालने से हमारे पास बहुत सारे यूपीआई आ चुके हैं कि अगर आप वो नहीं रखना चाहते हैं तो आप ये रख सकते हैं, ये नहीं रखना चाहते हैं तो आप ये रख सकते हैं। तो हमारे पास बहुत सारे आ चुके हैं। आपको अपने हिसाब से यहाँ पर अपना upi id डाल लेना है। यहाँ पर आपको ऐड का ऑप्शन मिलेगा, ऐड पर क्लिक करके आप जो भी upi id आप डालना चाहते हैं वो आप डाल लेंगे। डालने के बाद आपको फिर ऐड पर क्लिक कर देना है, एक्टिवेट पर क्लिक कर देना है। फिर आपका क्या होगा कि आपका यही upi id हो जाएगा। फिर आपके मोबाइल नंबर पर कोई भी पैसा डालेगा तो उसे ये upi id शो होगा, या आप ये वाला upi id किसी के साथ भी शेयर कर सकते हैं। तो आपके पास इस यूपीआई से आपके पास पैसा आना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पर आपके डिस्प्ले पर भी आपका यही upi id शो होना स्टार्ट हो जाएगा एक घंटे बाद या दो या तीन घंटे के बाद। तो इस तरीके से आप अपने Paytm एप्लीकेशन का अपना जो upi id है जो आपके मोबाइल नंबर से बना हुआ है उसे आप चेंज कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही।